दोस्तों वेस्टेंडिस के खिलाफ वंडे सिरीज के लिए भारती टीम हुई गोशित देखिए 18 खिलाडियों की पूरी लिस्ट स्वागती दोस्तों आप सभी का हमारी यूटूब चनल किरकेट देखो जी में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और वेस्टेंडिस के बीच तीन वंडे मुकाबलों की सिरीज खेली जाने वाली है जिसके लिए टीम इंडिया गोशित हो चुकी है कौन सी वह 18 सदस्य खिलाडी हैं जो आप सभी को इस वंडे सिरीज के द्वारा खेलती पे नजरा सकते हैं पूरी लिस्ट विस्तार से आज हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करती हो चाहती हो कि भारती टीम वेस्ट इंडियस के खिलाफ 3-0 से इस सिरीज को जीते तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें तो चलिए दोस्तो बिना वक्त गवाई हम इस वीडियो को शुरू करते हैं दूस्तो भारत और वेस्ट इंडिस के बीच तीन मैचों की एक रोमान्चक वंडे सिरीज खेली जाने वाली है जिसका पहला मुकाबला 6 फरवरी 2020 को खेला जाएगा जो कि एहमदबाद के नरंदर मोधी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा इस मैच की शुरुबात भार इस बार चेंड करताओं के द्वारा कई सारे चोंकाने वाले फैसले हमें देखने को मिले है यहां कई सारे दिगज खिलाडियों को बाहर किया गया है इनके अलावा कई सारे खिलाडियों को भारती टीम में शामिल कर टीम इंडिया काफी ज़दा मजबूत नज़रा रही है जहां एक तरफ आल डाउंडर हार्दिक पांडिया टीम इंडिया से बाहर है इसके अलावा नवी जड़िचा भी टीम में मौजूद नहीं है और अपनी फिर्की के इनबाजी से वेस्ट इंडियस के बल्ले बाजूं को अच्छा खासा परिशान कर सकती है तो चलिए दोस्तो जान लेते हैं वेस्ट इंडियस के खिलाफ खेले जाने वाली इस वेस्ट इंडियस के लिए भारती टीम में किन 18 सदस्य खिलाडियों को मौखा मिला है उन 18 सदस्य खिलाडियों के पूरी लिष्ट विस्तार से जान लेते हैं लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है क्या भार्थी टीम वेस्ट इंडिस की टीम को इस वंडे स्रीज में रोंद पाएगी उसका जुआप आप हमें कॉमेट करके जरूरू दे सबसे पहले बात कर लेते हैं कप्तान और उपकप्तान की तो सबसे पहले कप्तान के तोर पर रोहीच शर्मा की भार्थी टीम में वापसी हो गई है दोस्तो रोहीच शर्मा के लिए बड़ी खुशखबरी की बात है अब रोहीच शर्मा भार्थी टीम के तीनोही फॉर्मेट यानि कि T20 वन डे ओर टेस्ट क्रिकेट तीनों ही फॉर्मेट में रोहीच सिर्मा को कफ्तान बनाया गया है जो की अधिकारिक तोर पर अब इसका फैसला हो चुका है भार्टी टीम की तरब से रोहीच सिर्मा इस बार वापसी करने वाले हैं क्यूंकि हाली में साउथ अफरिका के खिलाफ रोहीच सिर्मा फिट नहीं थे जिसकी वजह से उन्हें टीम में जगह नहीं मिली थे लेकिन अब बहुत पूरी तरसे फिट हो चुके हैं और भार्टी भार्टी टीम में वापसी भी कर चुके हैं एहमादवाद के मैदान पर प्रैक्टिस भी करते हुए नजर आए हैं इसके अलावा उफकप्तान के तोर पर आप सभी को केल लाहूल खेलते हुए नजर आएंगे लेकिन केल लाहूल पहले बंडे मकाबले में शायद ही खेल प सबसे पहले नाम आता है ओपनिंग बलेबाज शिकर धवन का जी हां दोस्तो इस बार रोहीत सिर्मा के साथ शिकर धवन ओपनिंग बलेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं और इन दो नहीं खिलाडियों के बहतरीन जोड़ी कई साल बाद हमें एक साथ खेलते हुए नजर करती है हालाएं कि शिकर धवन ने खाली में वन्डे स्रीज में साथ अफरीका के खिलाफ काफी शांदार प्रेजिशन किया था इसके अलाबा रुतुराज काईकवाड को भी मौका मिला है जो की ओपनिंग बलेबाजी का जिमा संभाल सकते हैं या तो फिर मंदे क्रब में भी बलेबाजी कर सकते हैं रुतुराज काईकवाड की जाए तो खाली में खेले गए आईपियल 2021 में रुदुराज काईकवाड ने सबसे अधीक रन बना कर तहल का मचा दिया था अब बंडी क्रिकेट में भी रुतुराज काईकवाड से कुछ ऐसी ही प्रेजिशन की उम् कर अपनी खुलकर बलेबाजी का जल्वा बिकेर सकते हैं और एक अलग विराट कोली हमें देखने को मिल सकते हैं इसके अलाबा स्रेय सयर और सुरियॊ कमार यादो को एकheiten वन्डे के टीम में शामिल किया गया है जहां तक बात की जाए सरे सेयर की तो मदिक्रम बल्ले बाजी में संभालने का काम सरे सेयर कर सकते हैं वह खुबी तरीकी से उन्होंने पहले भी किया है और काफी शांदार बल्ले बाजी करती हुए नजराए है लेकिन थोड़ा सा अब आउट फॉर्म चल रहे हैं उम्मीद करते हैं कि जल्द ही फॉर्म में लोट आए विकेट किपिंग का एहम जिम्मा संभालते हुए नजराते हैं ऐसे में इस वंडे सीरीज के द्वारा रिशाप पंतर से बहतरीन प्रदेशन की उम्मीद की जाएगी इसके अलाबा आल डाउंडर खिलाडियों के तोर पर नमबर एक पर दीपक खुड़ा को मुका मिला है जो कि भारती टीम की तरब से तीनों ही वंडे मुकाबले खेलते हुए नजरा सकते हैं दीपक खुड़ा एक बहतरीन ओल डाउंडर खिलाडी है जो कि अपने विस्पुड़क बले बाजी के लिए जानी जाते हैं साथी में वक्त पढ़ने पर गेन बाजी भी करके दिखा सकते हैं और भारती टीम के लिए विकेड्स भी दिला सकते हैं दीपक खुड़ा टीम इंडिया के लिए गोल्डन खिलाडी बन सकते हैं तो वहीं पर एक बार फिर से वाशिंटन सुंदर के लंबे समय के बाद किर्केट में वापसी हो गई है पिछले सीरिस के लिए वाशिंटन सुंदर को चुरा गया था लेकिन उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने की वजह से उन्हें भारती टीम के स्कौड में शामिल नहीं क्या गया है लेकिन आप वाशिंटन सुंदर पूरी तरसे नेगेटिव है यानि कि उनकी रिपोर्ट और वह भारती टीम के स्कौड में शामिल हो चुके हैं कोराइन रायन पे हो चुके हैं अब उम्मीद करते हैं कि स्पीन गेनबाजी के साथ साथ वाशिंटन सुंदर बले बाजी में भी अपना थोड़ा सा योगदान थे इसके अलावा आप सभी को तेज गेनबाज तक लड़े थे ऐसे में शादू ठाकुर से एक बार फिर से कुछ उसी तरह की गेनबाजी और बले बाजी की उम्मेद की जाएगे वहीं पर स्पीनर गेनबाज के तोर पर तीन स्पीनर गेनबाजों को मौका मिला है जहां सबसे पहले तो यूजबिंदर चेहल का नाम आता लेकिन इस बार यूजबिंदर चेहल के तोरह हमें शादार गेनबाजी देखने को मिल सकती है इसके अलाबा आप सबी को कुल्दी प्यादो की वापसी होते हुए भी नज़रा सकती है इस सालों के बाद कुल्दी प्यादो की टीम इंडिया में वापसी होते हुए हमें इसके अलावा आप सभी को नमबर तीन पर यानि की तीसरा स्पिनर गेंबाज के तोर पर रवी विश्णोई खेलते हुए नजर आ सकते हैं। इसके अलावा दीपक चेहर भी तेज गेंबाज के तोर पर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। इसके अलावा गेंबाजी में भी दीपक चेहर ने शांदार गेंबाजी की थी। इसके अलावा आप सबी को आविश खान भी तेज गेंबाजी की भूमिका निबाते हुए नजर आ सकते हैं। इस गेंबाज ने आईपेल में काफी शांदार प्रदेशन किया है। साथी में उसके बाद घरिलू क्रिकेट में भी इनके द्वारा शांदार गेंबाजी देखने को मिली है। और इनके इसी बहतरीन गेंबाजी के दम पर टीम इंडिया में इनका सिलेक्शन हुआ है। इसे में आप देखना दिल्चस्प होगा कि इन चार तेस गेंबाजों में से कोंसा गेंबाज बहतरीन परदेशन कर पाता है।